Hello friends, SONI BOUTIQUE में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम करेंगे एक fish cutting petticoat की कटिंग। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसकी कटिंग। तो ये हमारा जो फैब्रिक है, ये हमारा दो मीटर का फैब्रिक है और हम सबसे पहले इसमें से अपना बेल्ट निकालेंगे। तो यहाँ से साइड से हम अपनी चौड़ाई की साइड से डबल फोल्ड कपड़ा है हमारा ये, और यहाँ से हम अपना बेल्ट निकालेंगे। तो सबसे पहले हम अपना कमर देख लेते हैं। तो ये हमारा सत्रह इंच का आ रहा है, हाफ सत्रह इंच है, यानी चौंतीस इंच का हमारा कमर तैयार होगा। अब यहाँ से हम अपने बेल्ट की चौड़ाई लेंगे तो वो हमें डबल फोल्ड में ये हमें चार इंच ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और दो इंच का हमें बेल्ट तैयार करना है। तो ऐसे हमें दो इंच का तैयार करना है। तो एक इंच हम इसमें प्लस करके लेंगे। तो इस कपड़े को ऐसे ओपन करेंगे, खोलेंगे और यहाँ से पाँच इंच पे निशान लगाएंगे। एक निशान आगे की साइड को भी लगाएंगे। इन सभी निशानों को सीधा कर लेंगे, एक दूसरे से मिलाते हुए यहाँ से सीधा निशान लगा के हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारा बेल्ट तैयार हो गया है। अब हम कपड़े को इसको चार राउंड में इसको फोल्ड करेंगे, यानी मोड़ लेंगे और बंद साइड जो है वो अपनी साइड को रखेंगे और किनारी वाली साइड को आगे की साइड को रखेंगे। अब हम अपना कमर का देखेंगे तो ये हमारा चौंतीस इंच का कमर है, हाफ सत्रह हुआ तो चौंतीस का हम चौथा भाग निकालेंगे। आप ऐसे भी निकाल सकती हैं। ये हमारा जैसे सत्रह इंच है तो सत्रह का हाफ कर लें तो ये हमारा साढ़े आठ इंच आएगा। तो जो भी आपका कमर हो वैसे आप इंची टेप को वहाँ से रखते हुए जितना चौड़ा आप कमर बनाना चाहती हैं वैसे रखते हैं और ऐसे इंची टेप को डबल फोल्ड कर लें तो ये हमारा चौथा भाग निकल आएगा। तो ये हमारा साढ़े आठ इंच आ रहा है। तो साढ़े आठ इंच का हम अपना कमर तैयार करेंगे चौथे भाग में, क्योंकि हमने कपड़े को चार फोल्ड में फोल्ड किया है। अब यहाँ से हम चार इंच का पहले अपनी कलियाँ निकालेंगे। तो यहाँ से हम ये डबल साइड जो हमारा बंद साइड है उस साइड से हम यहाँ पे चार चार इंच पे निशान लगाएंगे। अब हमें ऊपर से आधा इंच सिलाई मार्जिन छोड़ना है। यहाँ से ऐसे सिलाई मार्जिन छोड़ेंगे। अब यहाँ से हम दो इंच इंची टेप को दो इंच ऊपर रखेंगे, जो हमारा दो इंच बेल्ट तैयार होगा। और यहाँ से हिप का निशान नौ इंच पे लगाएंगे और घुटने का निशान यहाँ से उन्नीस इंच पे लगाएंगे। तो ये हमें तीन निशान लगाना है, कमर, हिप और घुटने का। अब इन निशानों को हम ऐसे सीधा कर लेंगे।
अब यहाँ से हम चार इंच का जो हमने कली तैयार करना है, वो चार इंच का निशान लगाएँगे। एक निशान यहाँ से भी लगाएँगे चार इंच पे। अब ये हम निशानों को सीधा कर लेंगे। अब ये निशान हमारा सीधा हो चुका है। अब हम नीचे का निशान लगाएँगे। तो यहाँ से हम कपड़े को ऊपर की साइड लेंगे। अब यहाँ से हम आपको अपनी कलियाँ निकालेंगे। तो यहाँ से देखिए, पहले हमें कपड़े को एक बराबर कर लेना है। जो ये किनारे की साइड है उसको आपस में एक दूसरे से बराबर मिलाते हुए कपड़े को सेट कर ले, थोड़ा बहुत भी इधर उधर ना हो। अब यहाँ से हम साढ़े सात इंच पे निशान लगाएँगे। तो यहाँ से साढ़े सात इंच पे एक निशान लगा लेंगे। अब इस निशान से, अब यहाँ से जो हम साढ़े सात इंच पे निशान लगाया है, अब यहाँ से और इस निशान को आपस में मिलाएँगे। तो यहाँ से इंची टेप को ऐसे रखेंगे और यहाँ पे लेके आएँगे। आप चाहें तो ऐसे इंची टेप से भी कर सकती हैं या फिर आप स्केल पट्टी हो तो आप उससे भी ऐसे तिरछा निशान लगा सकती हैं। अब यहाँ से हल्का सा हम गोल शेप देंगे। यहाँ से हल्का सा गोल शेप लेते हुए हम यहाँ से कटिंग करेंगे। तो ये हमारी कलियों का जो है निशान लग चुका है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ से हम कपड़े को नीचे की साइड करते हुए हम अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा हमारे ऐसे ही इजी स्टेप के साथ कटिंग और Stitching की वीडियो देखने के लिए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब इस वाले कपड़े को हम ऐसे पलटेंगे। जो हमारी नीचे वाली साइड थी, जो हमने साढ़े सात इंच पे निशान लगाया था, उस वाले पार्ट को हम ऊपर की साइड लेंगे और ये किनारे वाली साइड को आगे की साइड लेंगे। जो हमारी किनारे वाली साइड थी उसको हम ऐसे आगे की साइड करेंगे और ऐसे पलट लेंगे। अब इसके ऊपर से हम ऐसे आधा इंच रखेंगे, लेकिन आप पहले यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे ताकि ये हमारा बराबर से सेट हो। तो यहाँ से आधा इंच पे निशान लगा के हम इस निशान को सीधा कर लेंगे। तो यहाँ से ऐसे सीधा कर लेंगे और इस निशान से हम आपस में मिला लेंगे। इससे आप आसानी से एक बराबर सेट कर सकती हैं। तो ये देखिए, ये हमने ऐसे सेट कर लिया है, एक बराबर सेट करें। अब हम नीचे कैसे सेट करना है वो भी दिखाते हैं। तो हम ऊपर की साइड लेते हैं। अब इस वाले पार्ट को यहाँ से ऐसे पकड़ेंगे और ये जहाँ तक जा सकता है ये इसके अंदर ऐसे हम इसको बराबर से सेट करेंगे। इसको बिल्कुल जहाँ तक ये जाएगा वहाँ तक हम इसको ऐसे सेट कर लेंगे।
तो ये एक बराबर सेट करें। अब हम इन सभी निशानों को आगे की साइड बढ़ा लेंगे। इस निशान को भी हम आगे की साइड बढ़ाएंगे। फ्रेंड्स, इसकी कटिंग के बाद हम आपको इसकी Stitching भी दिखाएंगे, साइड ओपन भी बनाने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। ये बहुत ही परफेक्ट फिटिंग के साथ बनके तैयार होगा। चलिए अब हम कमर का निशान लगाते हैं। तो कमर हमारा 34 इंच है, तो 34 का चौथा भाग साढ़े आठ इंच पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ से हम साढ़े आठ इंच लेंगे। अब हिप का हम यहाँ से 40 इंच रखेंगे, हिप पे हम लूजिंग देंगे। तो यहाँ से हम 10 इंच पे निशान लगाएंगे। आप साढ़े नौ इंच भी रख सकती हैं अगर ज़्यादा फिटिंग चाहिए तो।
फ्रेंड्स, अगर आप कॉटन फैब्रिक से बना रही हैं तो इसको ज़्यादा टाइट ना करें, क्योंकि ये धोने के बाद भी थोड़ा सा टाइट होता है। तो आप दस इंच, साढ़े दस इंच ही रखें, इससे बढ़िया शेप आएगा। दस इंच पे भी ये काफ़ी टाइट होता है। अगर आप और किसी कपड़े से बना रही हैं जो इसमें स्ट्रेचेबल कपड़े से बना रही हैं तो आप इसमें फिटिंग दे सकती हैं। तो यहाँ से हम दस इंच लेंगे और घुटने पे हम साढ़े नौ इंच लेंगे। हिप से हम आधा इंच कम करते हुए अपने घुटने का निशान लगाएंगे और इससे पट्टी से हम इस निशानों को मिला लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके पास से पट्टी ना हो तो आप ऐसे हाथों से भी इसको हल्का सा गोल राउंड करते हुए सभी निशान को आपस में मिला लें। चलिए हम नीचे की अब कलियां निकाल लेते हैं। तो यहाँ से इंची टेप को रखेंगे और नीचे एकदम किनारे पे लेके जाएंगे। नीचे से हमें थोड़ा भी कपड़ा अब नहीं छोड़ना है, सिर्फ हमें हम सिलाई मार्जिन एक इंच छोड़ते हुए हम यहाँ से निशान लगा लेंगे। तो ये देखिए, ऐसे हमें शेप लेते हुए गोल शेप देते हुए इसका कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ से हम अपनी सिलाई मार्जिन रखेंगे। तो यहाँ से हम एक इंच का सिलाई मार्जिन रख रहे हैं। आप चाहें तो डेढ़ इंच का भी सिलाई मार्जिन रख सकती हैं। कभी आपको ज़्यादा टाइट महसूस हो तो आप उसको हल्का सा लूजिंग दे सकती हैं। तो आप अपने अनुसार सिलाई मार्जिन रख लें। तो ये हमारे सभी निशान लग के कंप्लीट हो गए। चलिए हम कर लेते हैं इसकी कटिंग। फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपको कहीं पे भी कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकती हैं।
फ्रेंड्स, ये बनने के बाद बहुत ही परफेक्ट फिटिंग के साथ बनके तैयार होता है। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। तो आप यहाँ से देख सकती हैं, हमने नीचे बिल्कुल भी कपड़ा नहीं छोड़ा है, एकदम नोक की कटिंग किया है। अब आपको हम फुल कटिंग दिखाते हैं। तो यहाँ से आप देख सकती हैं ये कितना काफ़ी घेरा बन के हमारा तैयार होगा। ये फुल Comfortable है, आपको चलने में भी बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब यहाँ से जो ज्वाइंट है हमारा, इसको हम कट करके निकाल लेते हैं। सेम हम इस कली में भी ज्वाइंट जो है उसको भी कट करके निकाल लेंगे और इस वाले पार्ट से हम अपनी डोरी कट कर लेंगे। तो चलिए चलते हैं सिलाई मशीन पे।
तो यह मशीन पे आ चुके हैं। तो सबसे पहले हम अपनी डोरी तैयार करेंगे। तो यहाँ से ऐसे फोल्ड करते हुए अपनी डोरी को तैयार कर लेना है। तो ये हमारी डोरी बनके तैयार हो चुकी है। चलिए हम अपनी कलियों को ज्वाइंट कर लेंगे। तो कली को ज्वाइंट करने के लिए इसको ओपन करेंगे। फ्रेंड्स, इस पे हमने जो ये निशान लगाया है वो सीधी साइड को लगाया है ताकि आपको इजीली समझ में आए जब हम इसकी Stitching करें। तो यहाँ से ये देखिए ऐसे मिलाएंगे। ये हमारी किनारी वाली साइड है, सीधी साइड है और ये भी हमारी सीधी साइड है। तो दोनों साइड सीधी साइड को हम एक दूसरे के ऊपर रखते हुए ऐसे यहाँ से मिलाते हुए इस पे हम स्टिच करेंगे। तो यहाँ तक जहाँ तक हम सीधा निशान लगाया है वहाँ तक हम ऐसे सीधी सिलाई लाएंगे। यहाँ तक देख सकती हैं। अब यहाँ से हमारा ये कली जो है तिरछा कट है, तो यहाँ से हमें कपड़े को बिल्कुल भी नहीं खींचना है और एक दूसरे पे आराम से ऐसे रखते हुए इस पे सिलाई लगाते चले जाना है। कपड़े को बिल्कुल भी ना खींचें। जहाँ पे भी आपने उरेबी कट किया है वहाँ से कपड़े को नहीं खींचना है। तो ये आप देख सकती हैं हमने एक साइड की कली को जोड़ लिया है। अब हम दूसरी साइड को जोड़ेंगे। तो ये हमारी किनारे की साइड को ऐसे मिलाते हुए और जो हमारी शेप वाली कटिंग है उसको हम साइड में रखेंगे और ऐसे मिलाते हुए हम इस पर सिलाई लगा लेंगे।
इस वाली लाइन से हम इसे ऐसे तिरछा सिलाई करेंगे। कपड़े को बिल्कुल भी खींचना नहीं है क्योंकि ये हमारी यहाँ से उरेबी कट है। फ्रेंड, नीचे का जो है अभी हम कट नहीं करते हैं। सेम हम ऐसे ही दूसरे पार्ट को भी तैयार कर लेंगे। तो ये हमने दोनों पार्ट को तैयार कर लिया है। अब हम किनारे वाली जो हमारी शेप वाली कटिंग है, ये वाली कटिंग है, तो इसको हम ज्वाइंट करेंगे। तो यहाँ से ऐसे पकड़ते हुए जो भी आपने सिलाई मार्जिन लिया है उस पर आप ऐसे पकड़ के इस पर सिलाई लगा सकती हैं। तो यहाँ से हम जैसे अपना सिलाई मार्जिन जितना रखा है उस पर हम सिलाई ऐसे लगाते हुए उतना कपड़ा दबाते हुए यहाँ पे अपनी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। अब ये हमारी दोनों पार्ट शेप वाली है, तो यहाँ से अच्छी तरह से सेट करते हुए सिलाई को कंप्लीट कर लें। और नीचे की साइड हम मशीन को तिरछा लेके जाएंगे और नीचे आधा इंच ही सिलाई मार्जिन रखेंगे। तो ये देखिए यहाँ से नीचे से हमने हल्का सा मशीन को तिरछा करते हुए सिलाई करके कंप्लीट कर लिया है। अब इस वाली साइड पे हम किनारे की साइड थोड़ा सा ओपन करेंगे ताकि ये हमें पहनने में प्रॉब्लम ना आए। तो यहाँ से हम दो इंच के करीब यहाँ से ओपन करेंगे। आप दो इंच, अढ़ाई इंच, तीन इंच आप जितना ओपन करना चाहती हैं वैसे यहाँ पे कर सकती हैं।
तो यहाँ से हम मशीन को सिलाई को पक्का करते हुए इस किनारी को भी स्टिच कर लेंगे, यानी सिल लेंगे। तो ये हमारी सिलाई कंप्लीट होती है। आप ये देख सकती हैं, इस पे भी हमने सेम सिलाई लगाया है जितना अपना सिलाई मार्जिन रखा है। अब इस धागे को कट करके हम यहाँ से इसको फोल्ड करेंगे, जो ये हमने ओपन साइड बनाया है। अब यहाँ से ऐसे मिलाते हुए आपको यहाँ से मेजर करके दिखा देते हैं। तो ये हमने अढ़ाई इंच ओपन किया है, आधा इंच हमारा ऊपर सिलाई मार्जिन जाएगा जब हमारा बेल्ट अटैच होगा। अब यहाँ से ऐसे फोल्ड करते हुए अपना चौक बना लेंगे, जैसे हम सूट में बनाते हैं। अब यहाँ से हम ऐसे फोल्ड करेंगे और मशीन को घुमाते हुए इस साइड को भी हम सिल के कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारी साइड का ओपन हो गया है। अब हम अपना बेल्ट अटैच करेंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स क्या होता है कि जब खिंचाव आता है तो ये हमारा यहाँ से सिलाई खुल जाता है या फट जाता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमने डोरी तैयार किया है उस डोरी में से छोटा सा पीस कट कर लेंगे और यहाँ पे ऐसे रखते हुए यहाँ पे ज्वाइंट कर देंगे। इससे क्या होगा, जो ये किनारे पे फटने की जो समस्या आती है, सिलाई टूटने की समस्या आती है, वो ख़त्म हो जाती है। ये काफ़ी मजबूत हो जाता है, इस पर कितना भी खिंचाव आएगा तो ये खुलेगा नहीं।
चलिए अब हम अपना बेल्ट अटैच कर लेते हैं। तो यहाँ से हम उल्टी साइड से अपने बेल्ट को यहाँ पे रखेंगे और इस पे सिलाई लगाएंगे। जो भी आपने सिलाई मार्जिन रखा है वहाँ से सिलाई को आधा इंच यहाँ से सिलाई मार्जिन रखते हुए हम यहाँ पे
सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे।
friends, अगर आपको छः कली पेटीकोट की भी कटिंग देखनी है तो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकती हैं। हमारे चैनल पे आपको छः कली पेटीकोट की भी वीडियो अपलोड है, आप वहां से देख सकती हैं। ये हमारी सिलाई कंप्लीट होती है। अब इसको हम नाखून से ऐसे सेट कर लेंगे और इसको फोल्ड कर लेंगे सीधी साइड से। अब यहाँ से भी हम ऐसे आधा इंच सिलाई अंदर की साइड कपड़ा लेते हुए ऐसे फोल्ड करके नोक की सिलाई लगाएंगे। यहाँ से अच्छी तरह से सेट कर लें और यहाँ पे ऐसे नॉर्मली बेल्ट को रखें, बिल्कुल भी खींचे नहीं। और यहाँ पे नोक की सिलाई लगाते हुए सिलाई को कंप्लीट करके बेल्ट अटैच कर लें।
ये देखिए, ये हमारा बेल्ट तैयार हो चुका है। ये हमारा बराबर से आया है। फ्रेंड्स, जितना आपने सिलाई मार्जिन जहाँ जहाँ पे रखा है सेम उतना ही चलाएं लगाएं, नहीं तो आपका बेल्ट कम या ज़्यादा हो सकता है। अब यहाँ से हम इस पर एक पाँव का गैप देते हुए डबल सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमारा बेल्ट लग के तैयार हो चुका है। चलिए अब हम नीचे की कटिंग करेंगे। तो जब भी आप पेटीकोट की कटिंग करें, पहले नीचे कट ना करें, आप इसको स्टिच करने के बाद से ही यहाँ से कटिंग करें। तो यहाँ से हमारा एक इंच एक्स्ट्रा हो रहा है, तो यहाँ से भी हम एक इंच पे ऐसे लेते हुए तिरछा मिलाते हुए यहाँ तक लेके आएंगे और इस वाले पार्ट को यहाँ तक। अब यहाँ से देखिए ऐसे फोल्ड कर लें, जो भी आप जितना चौड़ा फोल्ड करना चाहती हैं वैसे आप यहाँ से फोल्ड करते हुए, यहाँ से नॉर्मली फोल्ड करते हुए और यहाँ से ऐसे सिलाई लगा लें नोक की। ऐसे इस पूरे किनारे को हम तैयार कर लेंगे नीचे की साइड। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारे चैनल पे ऐसे ही आपको इजी स्टेप के साथ कटिंग और Stitching की वीडियो मिलती रहती है। तो ये हमारी सिलाई कंप्लीट होती है। यहाँ से कट कर लेंगे और ये जो हमारे घुटने के पास जो हमारा गोल शेप था वहाँ पे ऐसे तीन छोटे-छोटे कट लगा लेंगे। तो आप इसका फुल घेर देख सकती हैं। ये हमारा 39 इंच यानी उनतालीस इंच का घेर कंप्लीट हो चुका है। तो ये काफ़ी Comfortable है चलने में।
तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो जल्दी से इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।